नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है यशपाल सिंह और आप सभी का स्वागत है पॉडकास्ट के एक नए एपिसोड में। आज इस एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं कि बिजनेसेस को blog की रिक्वायरमेंट क्यों होती है। ऐसा नहीं है कि business बिना blog के नहीं चल सकते या business बिना blog के रन नहीं होते हैं, लेकिन आज के कॉम्पिटिटिव मार्केट में जहाँ पे हर चीज़ ऑनलाइन अवेलेबल है, तो इस कंपटीशन को बीट करने के लिए और स्पेसिफिक कस्टमर को टारगेट करने के लिए या एक स्पेसिफिक नीश के कस्टमर्स को हम अगर टारगेट करते हैं तो हम उस तक अपना प्रोडक्ट किस तरीके से पहुंचाएं। तो यहाँ पे ब्लॉगिंग या blog बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। पिछले एपिसोड में हमने समझा कि blog क्या होता है और कंटेंट राइटर की रिक्वायरमेंट किस लिए होती है। अगर आज आप कंटेंट राइटर को हायर करते हो या खुद अपना कंटेंट लिखते हो तो इसका बेसिक सा मतलब यही होता है कि आप अपनी प्रोडक्ट को या अपनी सर्विसेज को आप अपनी एक टारगेटेड ऑडियंस तक पहुंचाना चाहते हो, जिससे आप ये समझ सको कि टारगेट ऑडियंस किस तरह का बिहेव करती है, क्या उसकी बाइंग स्ट्रेटजीज रहती हैं। आप अपने प्रोडक्ट को उनके पास ले जाने की कोशिश करते हो। Blog सबसे अच्छा तरीका है आपके क्लाइंट, कस्टमर और ऑडियंस के साथ कनेक्ट करने का। और साथ ही साथ में ये सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपनी ऑडियंस को अपना वर्क दिखाते हो कि हम किस नीश में काम करते हैं, हमारा प्रोडक्ट क्या है, हमारी सर्विसेज क्या है, हमारी वेबसाइट कैसी है। तो blog सबसे बेस्ट तरीका माना जाता है कि जिससे आप अपनी ऑडियंस के साथ और ज़्यादा कनेक्ट करते हो। तो आज हम इन्हीं सब टॉपिक्स पर बात करने वाले हैं कि blog की रिक्वायरमेंट एक business को किस लिए पड़ती है और आप अपने ऑनलाइन business को या आप अपने ऑफलाइन business को ऑनलाइन मोड में लाकर किस तरीके से प्रॉफिट अर्न कर सकते हो, किस तरीके से आप अपनी सेल्स इंक्रीज कर सकते हो, किस तरीके से आप अपने ऑडियंसेस के साथ कनेक्ट हो सकते हो, किस तरीके से आप अपनी सोशल मीडिया प्रेजेंस को लोगों के सामने ला सकते हो। अगर हम blog के स्टैटिक्स की बात करते हैं तो हमको ये पता चलता है कि 80% ऑफ ऑडियंस जो किसी प्रॉब्लम को लेकर सर्च इंजन पे आती है और उसकी प्रॉब्लम सॉल्व होती हैं blog के कारण। कोई भी कस्टमर है या ऑडियंस है या कोई भी नॉर्मल पर्सन है जो किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहता है या उसके रिलेटेड कोई क्वेरीज है तो वो सर्च इंजन पे आता है, अपनी क्वेरीज डालता है और उसके बाद में जब वो ब्लॉग्स पढ़ता है या जो रिटर्न इन्फॉर्मेशन हमारे द्वारा या और किसी के द्वारा लिखी गई है तो वो उसको पढ़ के और वो सेटिस्फेक्शन फील करता है। और इसका बेसिक मीनिंग ये होता है कि जब कस्टमर आपके पास डायरेक्टली आता है तो उसको सेल्स करने का या अपनी सेल्स को इंक्रीज़ करने के चांसेस हमारे पास बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर हमने उस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में अगर हमने इन्फॉर्मेशन सही तरीके से दी है तो हम उसको बहुत अच्छी तरीके से सेल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इस एपिसोड में हम एक स्पेसिफिक नीश को एग्जाम्पल लेके हम इन, इन टॉपिक्स पर बात करेंगे। तो जो टॉपिक हम लेने वाले हैं वो गेमिंग इंडस्ट्री।
देखिए, इंडिया में गेमिंग इंडस्ट्री बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है। बहुत सारी कंपनीज़ हैं जो गेमिंग इंडस्ट्रीज़ में अपना पैसा डाल रही हैं, बहुत सारे गेमर्स हैं जो गेमिंग को प्रमोट कर रहे हैं और आने वाले टाइम में गेमिंग इंडस्ट्री बहुत पावरफुल इंडस्ट्रीज़ होने वाली है। तो आज इस एपिसोड में हम लोग समझेंगे कि अगर आप एक गेमिंग blog बनाते हो या अगर आप एक गेमिंग इंडस्ट्री से रिलेटेड business रन कर रहे हो तो आपको blog किस तरीके से लिखना चाहिए, किस तरीके से आपको टारगेट करना चाहिए अपनी ऑडियंस को, किस तरीके से आपको अपनी सर्विसेज और प्रोडक्ट को सेल करना चाहिए। तो हम सबसे पहले बात करेंगे what is the purpose of blog. देखिए, blog का मेन पर्पज़ ये होता है कि आप जो भी सर्विसेज या जो भी प्रोडक्ट आप सेल करना चाहते हो या जिस प्रोडक्ट या जिस सर्विसेज में आप डील करते हो उसकी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप अपने ऑडियंस तक पहुंचाओ। जब आप अपनी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन, अपने प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन, उसके बेनिफिट्स, उसके कॉजेज जब आप अपनी ऑडियंस तक पहुंचाओगे तो ऑडियंस कंपनी के साथ या ऑर्गेनाइजेशन के साथ कनेक्टेड फील करती है। तो जैसे कि हम बात कर रहे थे गेमिंग इंडस्ट्रीज़ के बारे में, जैसे सपोज़ करिए कि आप कोई गेम डेवलप करते हैं और आप उस गेम को अपनी ऑडियंस तक पहुंचाना चाहते हैं, तो आप एक blog लिखेंगे। उस blog के अंदर आप अपनी गेम के बारे में बताएंगे कि हमारा गेम किस तरीके से ऑपरेट होता है, इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं, किस तरीके से आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। समटाइम्स हम उसके अंदर कॉपी राइटिंग भी करते हैं कि अगर आप हमारे प्रोडक्ट को बाय नहीं करते हैं या अगर आप हमारी सर्विसेज को गो थ्रू नहीं करते हैं तो आप क्या चीज़ मिस कर सकते हैं। तो blog का मेन पर्पज़ यही होता है कि आप अपनी ऑडियंस के साथ वो सारी चीज़ें शेयर करें जिससे वो आपके साथ कनेक्टेड फील करें। नेक्स्ट जो चीज़ है जिस पर हम बात करने वाले हैं वो है कि अगर हम एक blog लिखते हैं तो हमको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए। देखिए, सबसे पहली चीज़ जब हम blog लिखते हैं तो मेन हमारा पर्पज़ ये होता है कि हमारी स्टोरीज़ या हमारा जो एक्सपीरियंस है या हमारे जो प्रोडक्ट से रिलेटेड या सर्विस से रिलेटेड हमारी जो स्टोरीज़ है हम उसको कस्टमर तक पहुँचाएं या उसको हम ऑडियंस तक पहुँचाएं। तो सबसे पहला पॉइंट ये आता है कि हमको हमारी स्टोरीज़ कस्टमर के साथ शेयर करनी पड़ती है या ऑडियंस के साथ शेयर करनी पड़ती है जिससे वो हमारे साथ कनेक्टेड फील करें। दूसरे नंबर पे हम देखते हैं कि वैल्यूएबल कंटेंट होना चाहिए। जो कंटेंट आप अपने ऑडियंस को पास आउट कर रहे हैं या जो कंटेंट आप अपने blog में या आर्टिकल में जो आप लिख रहे हैं वो एक रिलेवेंट कंटेंट होना चाहिए, वैल्यूएबल कंटेंट होना चाहिए कि ऑडियंस उसके साथ कनेक्ट कर पाए, उसको पढ़ के या उसको देख के वो कुछ ना कुछ उस चीज़ से गैदर करे। या तुम्हारा मेन, हमारा मेन मोटिव ये होना चाहिए कि हम उनके साथ कनेक्ट कर पाएँ। तीसरा हम बात करते हैं कि टाइटल के बारे में। देखिए, टाइटल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप टाइटल को मिसअंडरस्टैंड करते हैं या उसको फ्रीली पास आउट करने की कोशिश करते हैं तो उससे काम नहीं चलेगा। जब भी कोई कस्टमर या कोई भी टारगेटेड ऑडियंस जब किसी blog पर आती है तो सबसे पहले 90 परसेंट ये चांसेस रहते हैं कि अगर आपका टाइटल बेकार है तो उसके अंदर आप चाहे अपने ने कितना ही अच्छा कंटेंट लिखा हो तो ऑडियंस उस तक अंदर जाती ही नहीं है, उसको पूरा ओपन करेगी ही नहीं। तो हमारा मेन मोटिव ये होना चाहिए कि हम हमारे टाइटल को इस तरीके से अरेंज करें या इस तरीके से हम उसको लिखें कि वो एक कैची वे में होना चाहिए कि ऑडियंस उसको पढ़े और उसको लगे कि नहीं, मेरे को यहाँ से कुछ ना कुछ अच्छा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। फोर्थ पॉइंट होता है इंट्रोडक्शन पार्ट, कि जब आप एक कंटेंट लिखते हो या blog लिखते हो या आर्टिकल लिखते हो तो देखिए ऑडियंस तीन पैटर्न से blog को या आर्टिकल को रीड करता है। पहले पार्ट में आता है हमारा टाइटल, दूसरे पार्ट में आता है हमारा introduction, third part main body और फोर्थ कंक्लूजन। देखिए अगर आप इन तीनों चीज़ों को या चारों चीज़ों को अगर आप मिस आउट कर जाओगे, आपने ये सोचा कि मैंने टाइटल अच्छा ले लिया, इंट्रोडक्शन अच्छा ले लिया और बीच में मैंने कुछ भी लिख दिया तो वो चल जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा। आपको हर एक पॉइंट को अच्छी तरीके से एलिब्रेट करना होगा, सिंपल वे में लिखिए, उस चीज़ को इस तरीके से लिखिए कि अगर आप उस कंटेंट को पढ़ते और अगर आपके सामने वो सर्विसेज या प्रोडक्ट आता तो आप उसको बाई करते या आप उसको ख़रीदते। जब आप किसी भी कंटेंट को देखते हो या किसी भी आर्टिकल को देखते हो तो आपके दिमाग में सबसे पहली चीज़ ये आनी चाहिए कि मेरा जो कंटेंट है या मेरा जो आर्टिकल है ये लोगों तक रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन पहुंचाए, वैल्यूएबल क्लाइंट मुझको मिले या वैल्यूएबल कस्टमर बेस मुझको मिले और मेरी सेल्स इंक्रीज हो। देखिए एट ऑफ द डे हम किसी भी इंडस्ट्री में रहें, हमारा मेन मकसद ये रहता है कि हमारी सेल्स इंक्रीज होना चाहिए, हमारा रेवेन्यू आना चाहिए। और अगर हम फंडामेंटल्स के बारे में बात करते हैं या ट्रेडिशनल वे के बारे में हम बात करते हैं तो आज वो टाइम नहीं है कि आप ज़बरदस्ती कुछ भी दिखा के या कुछ भी पढ़ा के आप कस्टमर बेस बना सकते हो। देखिए आज के टाइम पे अगर आपको लॉयल कस्टमर्स बनाने हैं तो आपको उनका पेन पॉइंट पकड़ना पड़ेगा, आपको उनको रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी, आपको ये समझना पड़ेगा कि आपकी ऑडियंस आपसे या आपके business से क्या चाहती है, आप जो सर्विसेज दे रहे हो उस सर्विसेज का ऑडियंस किस तरीके से यूज़ कर सकती है या आप उनकी प्रॉब्लम्स को अपनी सर्विसेज के थ्रू किस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। तो हमने बात करी कि कौन से पाँच या छः पॉइंट्स हैं जो हमें blog लिखते टाइम पे याद रखने चाहिए या जिन पॉइंट्स को हमको गो थ्रू करना चाहिए जिससे हम हमारे एक लॉयल बेस कस्टमर बना सकें। तो अब हम बात करने वाले हैं कि जब आप एक blog स्टार्ट करते हो और जब आप एक blog पब्लिश करते हो या अपनी वेबसाइट पर कंटेंट डालते हो तो उस कंटेंट के थ्रू आप अपने ऑडियंस को किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हो या उस blog का आपके business को किस तरीके से फ़ायदा मिलता है। चलिए एक एक करके समझते हैं कि जब आप एक blog लिखते हो तो आप किस तरीके से सेल्स को इंक्रीज़ कर सकते हो और किस तरीके से एक blog आपकी वेबसाइट को या आपके business को किस तरीके से ग्रोथ दिला सकता है। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि जब आप एक blog लिखते हो तो एक टारगेटेड ऑडियंस को हम टारगेट करते हैं। अगर आज मैं गेमिंग इंडस्ट्रीज़ के बारे में बात करता हूँ तो मैं सिर्फ उन लोगों को टारगेट करूँगा जो गेमिंग में इंटरेस्ट रखते हैं। मैं उन लोगों को टारगेट नहीं रखूँगा जो आउटसाइडर्स गेम खेलते हैं। लाइक पहले हम क्रिकेट वगैरह खेला करते थे, वॉलीबॉल वगैरह खेला करते थे, फुटबॉल वगैरह खेला करते थे, लेकिन आज के टाइम पे ऑनलाइन इतने गेम्स अवेलेबल हैं कि लोग आउटडोर गेम्स को देखते ही नहीं हैं। तो मेरा टारगेट जो ऑडियंस होगा वो ऑनलाइन गेमिंग कम्युनिटी होगा। तो अगर आज मैं blog लिखता हूँ गेमिंग इंडस्ट्रीज़ पे, तो मेरा blog लिखने का मेन मकसद ये होता है कि मैं अपनी सर्विसेज को या अपने प्रोडक्ट को एक टारगेटेड ऑडियंस तक पहुंचाना चाहता हूँ। देखिए, जब आप एक blog लिखते हैं, अच्छी तरीके से उसके कंटेंट लिखते हैं, introduction, body part, conclusion, headlines, जब हम उसको अच्छी तरीके से वेल स्ट्रक्चर्ड वे में लिखते हैं तो उससे हमको फ़ायदा ये होता है कि हमारी वेबसाइट पे या हमारे blog पे ट्रैफिक आता है। जितना अच्छा आप लिखोगे, जितना टाइम कंज्यूम करके आप लिखोगे, जितनी रिसर्च करके आप लिखोगे, उतना ही आपका blog अच्छा रहेगा, उतनी ही ऑडियंस आपके पास आएगी। तो blog एक तरीके से हमको ये फ़ायदा दिलाता है कि हम हमारी वेबसाइट पे या हमारे blog पे हम ट्रैफिक्स को इंक्रीज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आज, आज आपने कोई blog डाला और आज ही आपके पास ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए, ब्लॉगिंग या ऑनलाइन कम्युनिटी में business करना ये टाइम कंज्यूमिंग वाला काम है। ऐसा नहीं है कि आपको इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा, आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। लेकिन जिस तरीके से आप कंटिन्यूसली ब्लॉग्स वगैरह डालोगे, जिस तरीके से कंटिन्यूसली आप अपनी इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड कराओगे, उस तरीके से आपके पास कस्टमर बेस बनना क्रिएट हो जाएगा। तो blog हमारे पास ट्रैफिक को इंक्रीज़ करने का काम करता है। अब दूसरा पॉइंट भी इससे रिलेटेड है कि जब आप कंटिन्यूसली ब्लॉग्स डालोगे, जब आपके पास ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाएगा, तब आप उस ट्रैफिक से पेइंग कस्टमर्स में उनको कन्वर्ट कर सकते हो। आप अपनी सर्विसेज उनको सेल्स कर सकते हो, आप उनको सब्सक्रिप्शन बेसिस पे आप उनको कन्वर्ट कर सकते हो। तो blog हमको ये भी बेनिफिट देता है कि आप अपने ट्रैफिक को पेइंग कस्टमर में भी कन्वर्ट कर सकते हो। हम थर्ड पॉइंट के बारे में बात करते हैं कि जब आप blog बनाते हो, आपने blog बनाया, आपके पास लीड्स आने स्टार्ट हो गए, आपने हाई पेइंग कस्टमर्स को कन्वर्ट करना स्टार्ट कर दिया, तो इससे क्या होता है कि आपके मार्केटिंग के एफर्ट्स कम हो जाते हैं। आपको पेड एडवर्टाइजमेंट चलाने की आवश्यकता नहीं होती है, आपको सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर या सोशल मीडिया मार्केटिंग करने की आपको आवश्यकता नहीं होती है। धीरे धीरे ये सारी चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड होती चली जाती हैं। तो हमारा मेन मकसद यही रहना चाहिए कि हमारा जो blog है या हमारा जो कंटेंट है वो रिलीवेंट हो, इफेक्टिव हो और वैल्यूएबल कंटेंट होना चाहिए। तो फोर्थ पॉइंट ये आता है कि जब आपके पास लीड आनी स्टार्ट हो जाती है आप लीड्स को कैप्चर करते हो ईमेल मार्केटिंग के थ्रू या एसएमएस मार्केटिंग के थ्रू या किसी भी वे से आप लीड्स को कन्वर्ट करना स्टार्ट करते हो तो आपकी सेल्स टीम को इस चीज़ का बेनिफिट मिल जाता है कि वो एक अच्छे डील को क्लोज कर सकते हैं। लेट्स टेक एन एग्जांपल कि मैंने एक कंपनी स्टार्ट करी जो गेमिंग रिलेटेड है। मैंने एक गेम बनाया और मैंने उससे रिलेटेड blog पोस्ट करने स्टार्ट की। मैंने वहाँ से लीड्स कैप्चर करना स्टार्ट करी। जब मेरे पास एक अच्छे अमाउंट में लीड्स आनी स्टार्ट हो जाती हैं तो मेरी सेल्स टीम को या जो मेरा बैकएंड पे सेल्स के पर्सन काम करते हैं या जो टीम काम करती है, उनके पास जो लीड्स जाती हैं तो उनके पास एक अच्छा अच्छा डेटा कलेक्ट हो जाता है कि जिससे वो उन कस्टमर्स को या उन क्लाइंट को हम उनको पेइंग कस्टमर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि गेमिंग हमने कोई गेम बनाया और हमने उससे रिलेटेड लीड्स वगैरह स्टार्ट करी और हमारे पास सपोज़ करिए कि मेरे पास पचास या साठ के आसपास मैंने लीड कलेक्ट करी तो मेरी सेल्स टीम को उन साठ या पचास बंदों में से हम उनके साथ कनेक्ट हो सकते हैं, बाय मेल हो सकते हैं, हम टेलीफोनिक हम उनके साथ कर सकते हैं, हम उनको हमारे प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं कि सर हमने ये गेम बनाया है, इसकी प्राइस ये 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 है, आप इसको इस तरीके से यहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। परचेज़ करने के बाद में अगर कोई इश्यूज़ आते हैं तो हम उसको रिजॉल्व कर सकते हैं। तो इस चीज़ का फ़ायदा हमको blog से मिलता है। देखिए, पेड एडवर्टाइजमेंट में पैसा डालना गलत बात नहीं है, लेकिन जब हम लॉन्ग टर्म के लिए बात करते हैं तब हमको एसईओ की ही इंपॉर्टेंस होती है। पेड एडवर्टाइजमेंट सिर्फ उसका मेन पर्पज़ ये होता है कि अगर आपको इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए, इंस्टेंट आप सेल्स जनरेट करना चाहते हो, इंस्टेंट आप लीड जनरेट करना चाहते हो, लेकिन हम अगर एक लॉन्ग टर्म वे में अगर हम हमारे business को रन करना चाहते हैं या ग्रो करना चाहते हैं तो हम उसको एसईओ के थ्रू ही करेंगे। और blog एसईओ का सबसे एसेंशियल पार्ट है। आपका कंटेंट, आपकी स्ट्रेटजी, आपकी एसईओ स्ट्रेटजी कि आप एसईओ को किस तरीके से यूज़ करते हैं आप अपने कंटेंट में, ऑन पेज एसईओ को आप किस तरीके से यूज़ करते हैं, ऑफ पेज एसईओ को किस तरीके से यूज़ करते हैं, एसईओ की कौन-कौन सी पॉलिसीज़ हैं जिनको आपको ध्यान में रखना चाहिए, कौन-कौन सी पॉलिसीज़ हैं कि जो गूगल जिनको अप्रूव नहीं करता है। तो उन सब चीज़ों के लिए या लॉन्ग टर्म ग्रो के लिए हमको एसईओ पे ही डिपेंड होना पड़ता है। तो अब यहाँ पे पांचवा पॉइंट ये आता है कि जब हम blog स्टार्ट करते हैं तो हम blog के साथ-साथ अपनी ब्रांड अवेयरनेस भी क्रिएट करते हैं। हम अपनी टारगेटेड नीड्स को हम ये बताते हैं कि हम, हम किस तरीके के प्रोडक्ट बनाते हैं, हम किस तरीके की सर्विसेज सेल करते हैं। तो एक ब्रांड अवेयरनेस जो क्रिएट होती है उसमें blog बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस प्ले करता है। तो आप हमेशा इस चीज़ को ध्यान रखिए कि जब भी आप कोई blog लिख रहे हैं तो उसको लॉन्ग टर्म के बेसिस पे लिखिए। इस तरीके से मत लिखिए कि आज मैंने कंटेंट लिखा और तीन महीने बाद में मैं इसको रिवाइज़ करवा दूंगा या इसको चेंज कर देंगे हम लोग। नहीं, आप उस कंटेंट को इस तरीके से लिखिए कि साल भर आप उस कंटेंट को चलाएं, आपके वहाँ से ट्रैफिक आता रहे। वेबसाइट में और blog में यही डिफरेंस होता है कि वेबसाइट पे आप जो कंटेंट लिखते हो वो एक बार स्टक हो जाता है, तीन, चार साल, पाँच साल के बाद में हम उस कंटेंट को चेंज करते हैं। लेकिन ब्लॉगिंग में यही चीज़ होती है कि आपको कंटेंट को कंटिन्यूसली बेसिस पे अपडेट करना पड़ता है। एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद में उसको अपडेट करना पड़ता है, ताकि आप जो चेंजेस कर रहे हो अपने प्रोडक्ट में या सर्विसेज में, उस चेंजेस को आप अपनी ऑडियंस तक पहुंचा पाओ और ऑडियंस उस चीज़ के साथ कनेक्ट कर पाए और उस चीज़ को ऑब्जर्व करे कि हम जिस प्रोडक्ट को या सर्विसेज को यूज़ कर रहे हैं उसमें क्या-क्या चेंजेस आ रहे हैं। देखिए, blog सबसे बेस्ट वे है आपका प्रोडक्ट को, आपकी सर्विसेज को एक टारगेटेड ऑडियंस तक पहुंचाने के लिए। पेड एडवर्टाइजमेंट का यूज़ करना, आप एक शॉर्ट टर्म तक उसको यूज़ कर सकते हो, आप उसके थ्रू आप अपने ब्रांड अवेयरनेस बढ़ा सकते हो, लेकिन टारगेटेड ऑडियंस के साथ लॉन्ग टर्म तक कनेक्ट करने के लिए blog सबसे बेस्ट वे। तो blog हमें ये भी बेनिफिट देता है कि हम हमारे ऑडियंस के साथ लॉन्ग टर्म तक कनेक्टेड फील कर सकते हैं। आप उनके साथ चैट का एक ऑप्शन डाल सकते हैं अपने blog में, क्यू एन ए का ऑप्शन डाल सकते हैं कि आप उनके क्वेरीज़ को या उनके क्वेश्चंस को आप सॉल्व करें, जिससे आप अपनी ऑडियंस के साथ बेटर एक्सपीरियंस कर पाएँ। आप उनकी साइकोलॉजी को समझ पाएँ कि वो आपके प्रोडक्ट को लेके क्या सोचते हैं, आपकी सर्विसेज को लेके क्या सोचते हैं। आपको ये समझ में आएगा कि किस टारगेटेड ऑडियंस को मेरे को टारगेट करना है, कहाँ पे मेरे को अपने प्रोडक्ट या सर्विसेज को सेल करना है, कौन सी स्ट्रेटजीज लानी है। आपको यूथ को टारगेट करना है। अगर हम गेम के बारे में बात करें तो आप यूथ को ज़्यादा टारगेट करेंगे, क्योंकि आज के टाइम पे यूथ सबसे ज़्यादा गेमिंग खेलता है। एज ग्रुप आप ले सकते हो 80 से 35 के आसपास। लेकिन अगर यही चीज़ अगर आप पेड एडवर्टाइजमेंट में करते हो तो पेड एडवर्टाइजमेंट में आप पैसा भी डाल रहे हो, आप कैंपेन भी चला रहे हो, आपका पैसा भी जा रहा है, और आपके पास हो सकता है उस लेवल की लीड या उस लेवल का ट्रैफिक आपके पास नहीं है। तो ब्लॉग्स हमेशा हमें ये प्रॉफिट देता है कि हम हमारी एक टारगेटेड ऑडियंस के पास हम उनके साथ कनेक्ट कर पाएँ। नेक्स्ट चीज़ ये आती है कि blog कॉस्ट इफेक्टिव होता है। जैसे कि हमने पहले बात करी कि आप गूगल एड्स में या एडवर्टाइज़र के थ्रू आप अपना एड्स चलाते हैं या अपने प्रोडक्ट या सर्विसेज को सेल करने की कोशिश करते हैं तो आप उसमें पैसा इन्वेस्ट करते हैं। लेकिन ब्लॉगिंग बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है, आपको कोई ज़्यादा कॉस्ट नहीं आती है। आपको अगर आप खुद कंटेंट लिखते हैं तो आपको वो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। लेकिन अगर आप किसी कंटेंट राइटर को भी हायर करते हैं तो मैक्सिमम अगर आप 2000 वर्ड्स का कंटेंट लिखवाते हो तो दो या ढाई हज़ार के आसपास में आपका कंटेंट रेडी हो जाता है। अगर नॉर्मल अगर आप एक वेबसाइट रन करते हो तो उस वेबसाइट पे आप अपने कंटेंट को पब्लिश कर सकते हो। तो पेड एडवर्टाइजमेंट से बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव होता है blog रन करना। तो हम हमारे business को इस चीज़ का फ़ायदा ही मिलता है कि हम बहुत ही शॉर्ट टर्म अमाउंट पे हम हमारे ऑडियंस के साथ, हमारे टारगेटेड ऑडियंस के साथ कनेक्ट हो जाते हैं। और सबसे लास्ट में जो पॉइंट आता है वो ये आता है कि blog एसईओ के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, वेबसाइट पे आप कंटेंट पब्लिश करते हो या blog पब्लिश करते हो तो blog हम कंटिन्यूसली उसमें अपडेशन करते रहते हैं। जो भी हमारे चेंजेस आते हैं हम उनके साथ चेंजेस करते रहते हैं। ऑडियंस जिस टॉपिक पर सर्च कर रही है हम उस टॉपिक्स पर कंटेंट लिखते हैं। तो इससे बेनिफिट ये मिलता है कि हमारा कंटेंट रैंकिंग में होना स्टार्ट, हमारा कंटेंट रैंकिंग करना स्टार्ट कर देता है। देखिए, कंटेंट को रन कराने के लिए या कंटेंट को फर्स्ट पेज पे लाने के लिए या एक गुड एसईओ स्ट्रेटजीज़ के लिए बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं कि आप किस तरीके का कीवर्ड यूज़ कर रहे हो, किस तरीके के स्ट्रेटजीज़ यूज़ कर रहे हो, कौन सी ऑडियंस को आप टारगेट कर रहे हो, कौन सा टॉपिक आप चूज़ कर रहे हो। तो जब आप इन सब चीज़ों को एनालाइज करते हो, इन सब चीज़ों के बारे में रिसर्च करते हैं, तो हमको ये पता चलता है कि हम जो blog लिख रहे हैं या हम जिस इंडस्ट्री में हम blog लिख रहे हैं या जिस टॉपिक पे हम blog लिख रहे हैं उसके लिए हमको कौन सी एसईओ स्ट्रेटजी यूज़ करनी पड़ेगी, हमको किस तरीके से कीवर्ड को एनालाइज करना पड़ेगा, हमको कौन-कौन से कीवर्ड को यूज़ करना है, किस तरीके का हमको हेडलाइन देनी है, किस तरीके का हमको इंट्रोडक्शन देना है, किस तरीके से हमको कंक्लूजन लिखना है। तो जब आप एक लॉन्ग टर्म में जब एक blog को या आर्टिकल को जब पब्लिश करना स्टार्ट करते हैं तो एसईओ उस चीज़ का हमको बेनिफिट देता है। कंटिन्यूसली हमारे ब्लॉग्स या आर्टिकल्स रैंकिंग में आना स्टार्ट होते हैं, आप अपनी टारगेटेड ऑडियंस के और ज़्यादा करीब पहुंच जाते हो, आप अपनी ऑडियंस के साथ कनेक्ट कर पाते हो, कंटिन्यूसली बेसिस पे आप अपडेशन अपने blog के अंदर करते हो। तो ब्लॉगिंग सिर्फ शॉर्ट टर्म के लिए काम नहीं आती, ब्लॉगिंग लॉन्ग टर्म के लिए काम में आती है। आज के एपिसोड में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आप लोगों का एपिसोड पसंद आया होगा। धन्यवाद।